सीजर, माताहरी और मिर्ज़ा। हाय अल्लाह, ये हाथी का हाथी कुत्ता काहे को ले आए? चौकीदारी के लिए? किसकी? घर की? इस घर की? हाँ, बहुत ही होशियार कुत्ता है। घर में कुछ ना हो तब भी चौकीदारी कर सकता है। इस अज़दवाजी मुकालमे से बाद में ये फ़ायदा ज़रूर हुआ कि तनख्वाह मिलते ही हमने घर गरस्ती का ज़रूरी सामान ख़रीद डाला ताकि कुत्ता उसकी चौकीदारी कर सके। लेकिन वालदैन की समझ में आने वाला जो फौरी फ़ायदा हमने सरे दस्त बयान किया, उससे अपने मासूम बच्चों को जानबूझकर महरूम रखने के लिए पत्थर का कलेजा चाहिए। वो फ़ायदा ये था कि आखिर को ये एक अंग्रेज़ का कुत्ता था और ये कौन नहीं जानता कि हमारे यहाँ अनपढ़ से अनपढ़ आदमी भी अपने कुत्ते का नाम अंग्रेज़ ही रखता है और अंग्रेज़ी ही में उससे बातचीत और डांट डपट करता है। चुनांचे हमने इशारतन तवज्जो दिलाई कि इसकी वजह से बच्चों को अंग्रेज़ी बोलना आ जाएगी। ये सुनते ही बेगम ने कुत्ते के सर पर हाथ फेरा और जंजीर ऐसे फैसला कुन झटके से हमारे हाथ से छीन ली जैसे लेडी मैकबेथ ने मैकबेथ के हाथ से खंजर छीना था। यादश बखैर, इस ड्रॉप सीन से कोई बीस साल इधर जब आतिश जवान बल्कि नौजवान था, उसने नीली आंखों, भरी भरी टांगों और ब्लॉन्ड बालों वाली मेम को बाग में अपने जेबी साइज के पोमरेनियन कुत्ते को भींच भींच कर प्यार करते देखा था। था भी जालिम इस काबिल। गोल मटोल झबरा सफ़ेद गाला से बालों से सारा जिस्म इस बुरी तरह ढका हुआ था कि जब तक चलना शुरू न करे ये बताना मुश्किल था कि मुंह किस तरफ है। हाय, वो भी क्या ज़माना था जब हर चीज़ जवान थी, हर चीज़ हसीन थी, हर चीज़ पर टूट कर प्यार आता था। कैसे महकते दहकते दिन थे वो भी। मेरी सांस में है गर्मी कि ये लू सी चल रही है। अच्छी तरह याद है कि उस दिन इन गुनाहगार आंखों को जंजीर के दोनों सिरों पर हुस्न नजर आया और दिल में ये प्यार भरी हसरत करवटें लेने लगी कि अंग्रेज की गुलामी से आज़ाद होने के बाद कभी फरागत और गोशा चमन नसीब हुआ तो एक नीली आंखों, भरी भरी टांगों और ब्लॉन्ड बालों वाला कुत्ता ज़रूर पालेंगे।
मगर एक तो बकौल मिर्ज़ा आला नस्ल के कुत्ते बाबा के बोल मिलते हैं, दूसरे उस ज़माने में मकान इतना तंग था कि जानवर का तंदुरुस्त रहना मुहाल। वो तो अल्लाह भला करे मिस्टर एस के डीन, शेख खैरुद्दीन एम ए ऑक्सन का, जो हमारी आतिश शौक़ को हवा देते रहे। ये हमारे दूर परे के अजीज़ हमसाए थे। इनके पास एक बड़ा जय्यद कुत्ता था, खालिस ग्रे हाउंड, जिसे वो पड़ोसियों का खून पिला पिला कर पाल रहे थे। दहने रसा रखता था, जिस्म ततैये जैसा और मिजाज भी ऐज़न। यूं तो भोंकने के तमाम मुतदाविल असनाफ में उस्तादाना महारत रखता था, लेकिन चांदनी चट की हो और तबीयत हाजिर तो फिर कुछ ऐसी ओरिजिनल तर्ज इख्तियार करता कि जितनी मर्तबा भोंकता तबीयत को हर बार एक नई कोफ्त हासिल होती। देखा गया है कि ऐसे वैसे शौकिया भौंकने वाले कुत्तों का सांस तो दो चार दफ़ा ही ट्याऊं ट्याऊं करने में उखड़ जाता है, मगर ये कुत्ता बकौल मिर्ज़ा उर्दू में भौंकता था, यानी भौंकता ही चला जाता था। कहने वाले कहते थे कि मिस्टर एस के डीन अपने निज के बुज़ुर्गों को अपने लायक नहीं समझते, मगर अपने असील कुत्ते का शजर नसब पंद्रहवीं पुश्त तक फर फर सुनाते और उसके आबाओ अजदाद पर इस तरह फ़ख्र करते गोया उनका खालिस खून इनकी नाचीज़ रगों में दौड़ रहा है। कहते थे कि नहर सुएज़ के इस तरफ इतना खालिस और खूंख्वार कुत्ता ढूंढने से नहीं मिलेगा। इसका दादा 15 जून 1941 को पांडेचरी में देसी कुत्तों से लड़ता हुआ मारा गया। चांदनी रात हू का आलम चौराहे पर घुमसान कारण पड़ा, कुत्तों के पुश्ते लग गए थे। मोहल्ले में शोर था कि मिस्टर एस के डीन के यहाँ कोई घबराया घबराया फायर ब्रिगेड को फ़ोन करने भी चला जाए तो उसे अपने मरहूम कुत्तों के एल्बम दिखाए बगैर अपने फ़ोन को हाथ नहीं लगाने देते। ड्राइंग रूम में मिस्टर एस के डीन की एक बड़ी सी तस्वीर भी टंगी थी, जो उन्होंने अपने कुत्ते के जीते हुए कप और ट्रॉफियों के साथ खड़े होकर और उसके तमगे अपने कोट पर लगाकर खिंचवाई थी। हमारी देरीना हसरत और शेख्तगी के पेश नज़र एक दिन तखलिए में हमें अपने टेप रिकॉर्डर पर मौजूद अपने कुत्ते के वालिद मरहूम का भौंकना सुनाया। सुनकर खुद आबदीदा हुए और हमें भी उनकी हालत देखकर रोना आ गया।
कुत्ता पालने की हसरत का इजहार हमने बारहा मिर्ज़ा के सामने किया, मगर वो कुत्ते का नाम आते ही काटने को दौड़ते हैं। कहते हैं, हटाओ भी, वाहियात जानवर है, बिल्कुल बेमसरफ। कुत्ते की तख्लीक का वाहिद मकसद ये था कि पितरस उस पर एक लाजवाब मजमून लिखे। सो ये मकसद अरसा हुआ पूरा हो चुका और अब इस नस्ल को ज़िंदा रहने का कोई हक नहीं। वो तो यहाँ तक कहते हैं कि अगर ये नस्ल नापैद हो भी गई तो उर्दू तंज निगारों से नाम चलता रहेगा। यूँ तो सभी जानवरों के बारे में मिर्ज़ा की मालूमात ज़ालिमाना हद तक अधूरी हैं। मसलन, अभी कल शाम तक वो लोमड़ी को गीदड़ की मादा समझे बैठे थे और गज़ब खुदा का बड़े चूंटे को आम चूंटी का नर, मगर कुत्तों के साथ वो खसूसियत से तास्सुब बरतते हैं और अपनी बात की पिच में एक से एक दलील पेश करते हैं। मिसाल के तौर पर एक दिन कहने लगे, जिस घर में कुत्ता हो उस घर में चोर ही नहीं, रहमत के फरिश्ते भी दाखिल नहीं हो सकते। चोर का ना दाखिल होना तो समझ में आता है, मगर फरिश्तों को क्या डर है? इसलिए कि कुत्ता नापाक होता है, मगर कुत्ते को साफ सुथरा भी रखा जा सकता है। अंग्रेज़ों को देखिए, सुबह शाम नहलाते हैं। उपले को अगर सुबह शाम साबुन से धोया जाए तो क्या पाक हो जाएगा? मगर सवाल ये है कि कुत्ता नापाक कैसे हुआ? कज बहसी कोई तुमसे सीखे। अल्लाह बख्शे नानी जान कहा करती थीं कि कुत्ते के मुंह में सुअर की राल होती है। लीजिए, आपने नापाकी की एक अछूती तौजीह तलाश कर ली। भाई मेरे, एक मोटी सी पहचान आज तुम्हें बताए देता हूँ। याद रखो, हर वो जानवर जिसे मुसलमान खा सकते हैं पाक है। इस लिहाज से मुसलमान ममालिक में बकरों को अपनी पाकी और तहारत के सबब खासा नुकसान पहुंचा है। बकने वाले बका करें, मुसलमानों ने कुत्ते को हमेशा कुत्ता ही कहा, बड़े आदमियों के नाम से नहीं पुकारा। बड़े आदमियों की एक ही रही। आपने सुना नहीं कि सब कुत्ते एक ज़माने में भेड़िए थे? आदमी की सोहबत में उनका भेड़ियापन जाता रहा, मगर खुद आदमी। देखो, तुम फिर लिटरेचर बोलने लगे। इल्मो बस करियो यार। इस बारह ख़ास में मिर्ज़ा के नस्ली तास्सुब की जड़ें उनके सरगुज़ीदा बचपन तक पहुंचती हैं।
इसलिए हमने ख्वामखा उनसे उलझना मुनासिब ना समझा और चुपचाप कुत्ता रखने की आरज़ू को पालते रहे। यहाँ तक कि वो दिन आ गया जब हमारा अंग्रेज़ अफसर भारी दिल और उससे ज़्यादा भारी कदमों के साथ अपने वतन की जानिब रवाना हुआ और रवानगी से कबल इस ताल्लुक़ ख़ातिर की बिना पर जो हमको उससे और उसको अपने कुत्ते से था, दरियाफ़्त किया, तुम चाहो तो मेरा कुत्ता बतौर यादगार रख सकते हो, इम्पोर्टेड अल्सेशन है, तेरह माह का, सीज़र कह के पुकारो तो दुम हिलाता आता है। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि इस सलाह ख़ास में एक कमज़ोर दिल के आदमी के लिए ललचाहट के क्या क्या सामान पोशीदा थे। इसमें मुतलक शुबा न था कि इससे बेहतर कोई यादगार नहीं हो सकती कि जब भी वो भौंकेगा, अफसर की याद ताज़ा हो जाएगी। फिर ये कि अल्सेशन, कभी हम उसको, कभी अपने घर को देखते हैं। अफसर की अदना मेहरबानी से हमें इतनी खुशी होती है कि बकौल मिर्ज़ा, अगर हमारे दुम होती तो ऐसे हिलती कि फिर न थमती। रही सही हिचकिचाहट को लफ्ज़ इम्पोर्टेड ने दूर कर दिया। उस ज़माने में हर वो शय जो वतन अज़ीज़ में पैदा ना हुई हो, कदर मंजिलत की निगाह से देखी जाती थी। चुनांचे हर बिगड़ा हुआ मुसलमान रईस ये साबित करने पर तुला बैठा था कि ना सिर्फ़ इसके कुत्ते के, बल्कि उसके अपने बुज़ुर्ग भी असली इम्पोर्टेड थे और खाली एक तलवार लेकर मावरा उन नहर से हिंदुस्तान में वारिद हुए थे। इम्पोर्टेड कुत्ता समाज में क्या हैसियत रखता है, इसका सरसरी सा अंदाज़ा उन वाक़यात से लगाया जा सकता है जो दो साल पेशतर हमारी नज़र से गुज़र चुके थे। हमसे चार घर दूर मिस्टर खिलजी बैरिस्टर रहते थे। उनके वालिद मरहूम ने चंद नायाब कुत्ते तरके में छोड़े थे। छोड़ने को तो चंद नायाब किताबें भी छोड़ी थीं, मगर चूँकि वो भी कुत्तों ही से मुतालिक थीं, इसलिए हमने कसदन ज़िक्र नहीं किया। उन्हीं में एक दोगली सी कुतिया थी, जिसके मुतालिक उनका फ़ख्रिया दावा था कि इसकी नानी जोज़फैन के ताल्लुकात रास्पुटिन से रह चुके थे, जो एक इम्पोर्टेड ग्रेट डीन कुत्ता था। नीज़ ये कि वो Shimla civil and military kennel से इस वारदात कल्बी का सर्टिफिकेट हासिल कर चुके हैं, जो उनके सोने के कमरे में आज भी आँखों को नूर, दिल को सरूर बख्शता है। नाम माता हरी रख छोड़ा था। किसी ज़माने में इसके लिजलिजे कान हर वक्त लटके रहते थे, मगर उन्होंने शहर के बेहतरीन सर्जन से ऑपरेशन करवा के अल्सेशन की तरह खड़े करवा लिए थे। रंग हल्का ब्राउन जैसे मीठी आँच पर सेंका हुआ तोस।
बैरिस्टर साहब की एंग्लो इंडियन बीवी, जो खुद भी बड़ी भरी पूरी औरत थी और सल्तनत की तरह दस्त बदस्त आई थी, उस पर अपने हाथ से यूडिक्लोन छिड़क कर मगरमच्छ की खाल का जुड़ाव कॉलर पहनाए घुमाने ले जाती और अपने जूते से मैच करने के लिए उस पर टूथ ब्रश से खिजाब लगा देती, कभी स्याह कभी बोलता हुआ उनाबी। ये तो गर्मियों की शामों के मामूलात में से था। जाड़े में माता हरी फ्रेंच ब्रांडी के दो चमचे गटागट पीकर ईरानी कालीन पर अपनी मालका की तरह अतालवी रेशम की अंगिया की तोहमत लगाए सोते जागते पहरा देती थी। सूरतन भेड़िया और सीरतन भेड़। हम भेड़ इसलिए कह रहे हैं कि सुबह शाम वलायती बिस्किट और डब्बे का गोश्त खाते रहने के बावजूद, या शायद इसी वजह से, बकरीद की रात को मोहल्ले के कसाई के साथ भाग गई और तीन शब बाद मटकती मटकाती लौटी भी तो इस तनतने से कि एक हज़ार रुफ़क़ाए हयात जिलों में। चाल जैसे कुर्रतुलैन हैदर की कहानी, पीछे मुड़ मुड़ कर देखती हुई। खुश सोहबती के गली गली चर्चे, मगर जहानत छू कर नहीं गई थी। बकौल मिर्ज़ा बिल्कुल गधी थी। उन्हीं से मरवी है कि अक्सर बाजारी कुत्तियों के पिल्ले आकर चुसर चुसर इसके दूध का आखिरी कतरा तक पी जाते और अपने बच्चे दुम हिलाते या प्लास्टिक की हड्डियां चचोड़ते रह जाते। मगर ईमान की बात यह है कि चौकीदारी के लिए चंदा बुरी ना थी कि अपनी इज्जत व आबरू के अलावा हर चीज़ की बखूबी हिफाजत कर सकती थी। उसके ये लक्षण देखे तो बैरिस्टर साहब ने उसकी रखवाली के लिए एक चौकीदार रखा। इसी साल गर्मियों की छुट्टियों में वो अपने कुंबे और कुतिया समेत कार से मरी जाने लगे तो उनके नाना जान क़िबला ने अच्छा खासा हंगामा खड़ा कर दिया। बस अड़ गए कि मैं इस नजिस कुत्ती के साथ कार में सफ़र नहीं कर सकता। लिहाजा बैरिस्टर साहब उनको हमारे यहाँ छोड़ गए। जितने दिन बुजुर्गवार मौसूफ़ हमारे यहाँ मेहमान रहे, बाद नमाज इशा हाथ फैला फैला कर मुंतकिम हकीकी से दुआ मांगते कि परवरदिगार माल ज़ादी माता हरी सालाना ज़चगी में अपने कैफरे किरदार को पहुँचे। कुतिया कहीं की। हर रंग हर साइज़ की गाली उनकी रोज़मर्रा गुफ्तगू में नगीने की तरह जड़ी होती।
दिन भर नमाज की चौकी पर बैठे सबको हस्ब मरातब खुर्द कलां गालियाँ देते रहते। दुआ में भी बेसाख्ता यही रंग रहता। मिर्ज़ा का ख्याल था कि अगर वो अपने दिल पर जबर करके दुआ में से गालियाँ हज़फ़ कर देते तो सारी तासीर जाती रहती। जो दुआ दिल से ना निकले क्यों कर मुस्तजाब हो सकती है। औक़ात दुआ के अलावा हर आए गए के सामने अपने नाफरमान नवासे के इम्तियाज़ी सलूक की शिकायतों के दफ्तर खोल देते। उनके तमाम शकूक शिकायतों का लुब्बे लबाब बस यही था कि मेरे साथ कुत्ते जैसा सलूक क्यों नहीं किया जाता, आखिर मैं भी जानदार हूँ। इम्पोर्टेड कुत्ते की छैन छबीली नवासी की ये लजीज हिकायत बयान करने का मुद्दा ये है कि लफ्ज़ इम्पोर्टेड ने अंग्रेज़ अफसर के मुंह से निकलते ही हमारी मुदाफ़ियत की दीवार को, जो कभी भी बहुत बुलंद और पुख्ता ना थी, यकलख्त ढा दिया। भला ऐसे सोहबत याफ्ता कुत्ते रोज़ रोज़ कहाँ मिलते हैं। बिल-आखिर शौक़ फ़ज़ूल हमारे फ़ितरी खौफ पर गालिब आया और जहाज़ का लंगर उठने से पहले हमने अपने आप को एक खुशनसीब कुत्ते का मालिक पाया। लेकिन एक बात के लिए हम भी ज़हनी बल्कि जिस्मानी तौर पर तैयार ना थे। तेरह माह की उम्र सुनकर हमारे तसव्वुर में एक बहुत ही मामूली भोली भाली सूरत उभरी थी। हमने सोचा जैसे तेरह महीने का आदमी का बच्चा बड़ा प्यारा सा होता है, थन मुथना गुब्दा सा गाँव गाँव करता हुआ, वैसा ही ये भी होगा। सच तो ये है कि बच्चा किसी का भी हो बड़ा स्वीट लगता है। फिर ये तो अल्सेशन का बच्चा ठहरा। जी हाँ, बच्चा। दरअसल हम इसके इम्पोर्टेड होने से इस कदर मरऊब थे कि पिल्ला कहते हुए शर्म सी महसूस होती थी। मगर सीज़र हर एतबार से हमारी तवक्कुआत से बढ़कर निकला। उसका सरापा खींचकर हम नाज़रीन का वक्त ज़ाया नहीं करना चाहते। उसके डेल डोल का सरसरी सा अंदाज़ा इस अमर से लगाया जा सकता है कि हमारे देरीना करम फरमा professor काजी अब्दुल कुद्दूस की सालिम रान उसके मुंह में आ जाती थी। और ये professor मज़कूर ने ही बताया कि बंदा खुदा तुमने भी बड़ा गज़ब किया, तेरह महीने का अल्सेशन तो पूरा पाठा कुत्ता होता है। किताबों में लिखा है कि तीन माह से ज़्यादा का अल्सेशन नहीं लेना चाहिए। इस पर मिर्ज़ा ने यह नमक छिड़का कि आंखों देखी बात है कि कुत्ते की तंदुरुस्ती और नस्ल अगर मालिक से बेहतर हो तो वो आंखें मिलाकर डांट भी नहीं सकता। फिर ये तो गैर मामूली तौर पर खूंख्वार भी नज़र आता है। हमने कहा, मिर्ज़ा तुम ख्वाम ख्वाह डरते हो।
बोले, जो शख्स कुत्ते से भी ना डरे, मुझे उसकी वल्दियत पर शुबा है। हमने कहा, मिर्ज़ा, अगर कुत्ता खूंख्वार ना हो तो पालने से फ़ायदा? फिर आदमी बकरी क्यों ना पाल ले? बोले हाँ बकरी कुत्ते से बदर्जे हा बेहतर है। बड़ी बात यह है कि जब चाहो काट कर खा जाओ। गरचे छोटी है ज़ात बकरी की, दिल को भाती है बात बकरी की। बहसा बहसी में हम दोनों पटरी से उतर गए थे। लिहाजा professor काजी अब्दुल कुद्दूस ने बहैसियत सालिस बिलखैर बीच में पढ़कर इस मुअतदिल राय पर बहस ख़त्म की कि अगर कुत्ते में से जबड़ा निकाल दिया जाए तो ख़ासा माकूल और मुखलिस जानवर है। काजी अब्दुल कुद्दूस ने कुछ गलत नहीं कहा था कि बड़ा कुत्ता बड़ी मुश्किल से सधाया जाता है। फिर नया घर, नए चेहरे, नई बू बास। नतीजा ये कि पहली रात ना खुद सोया, ना दूसरों को सोने दिया। रात भर एक सांस भी मुँह ज़बानी भौंकता रहा। दूसरी रात भी वहशत का यही आलम रहा। अलबत्ता 24 घंटे की तरबियत से इतना फ़र्क ज़रूर पड़ा कि फजर के वक्त जिन अरकान ख़ानदान की आँख लग गई थी, उनके मुँह चाट चाट कर ख्वाब गफलत से बेदार किया। तीसरे रत जगह से पहले हमने उसे एक सोने की गोली दी। कोई अफाका नहीं हुआ। चौथी रात दो दी, मगर साहब क्या मजाल जो ज़रा चुपका हो जाए। जिच होकर मिर्ज़ा से रुजू किया तो कहने लगे, मेरी मानो आज इसे कुछ न दो, खुद तीन गोलियाँ खा लो। हमने ऐसा ही किया, उस रात वो बिल्कुल नहीं भौंका। लेकिन हैरत इस बात पर हुई कि सुबह दस बजे हमारे बहरे हमसाए Khwaja Shamsuddin importer and exporters ने जो नए नए पड़ोस में आए थे, हमें बड़ी तदबीर से झंझोड़ कर जगाया और शिकायत की कि रात भी आपका कुत्ता मेरे घर की तरफ़ मुँह करके खूब भौंका और हेयरिंग एड यानी सुनने का आला अपने कान में फिट करते हुए, और देख लीजिए, इस वक्त भी बहुत जी लगा कर भौंक रहा है। हमने कहा, आपका रेडियो भी तो सारे सारे दिन मोहल्ले को सर पर उठाए रखता है। खुदा गवाह है, जिस दिन से आप पड़ोस में उठकर आए हैं, हमने अपना रेडियो प्रोग्राम सुनना बंद कर दिया है। फिर ये कि हमारे पास तो कुत्ते का लाइसेंस भी है।
लाइसेंस का नाम आते ही उनके चेहरे का रंग स्याह से बैंगनी हो गया, जिसके नतीजे में वो और उनका रेडियो तीन हफ्ते तक खामोश रहे। अलबत्ता उनके चौकीदार की ज़बानी मालूम हुआ कि वो रातों को उठ उठ कर अपनी हेयरिंग एड कानों से लगाकर सुनते हैं कि हमारा कुत्ता भौंक रहा है या सो गया। हमारे कानों में ये भनक भी पड़ी कि अब वो हर एक से ये कहते फिर रहे हैं कि बाज़ नादहिंदा अपने कर्ज ख्वाहों से बचने के लिए कुत्ते पाल लेते हैं। ये कहते भी सुने गए कि सीज़र अशराफों का कुत्ता मालूम नहीं होता। उधर उनकी बीवी की बदगुमानी का ये हाल था कि अगर सीज़र झूठों भी दरवाजे में से झांक ले तो झट हाथ भर का घूंघट निकाल लेती थी। तीन हफ्ते बाद देखा कि फिर मुंह फुलाए कुलबा एहज़ां की तरफ चले आ रहे हैं। हमारे पुरजोश अस्सलाम वालेकुम के जवाब में फरमाया, देखिए इस सुअर के बच्चे ने क्या किया है। मिर्ज़ा बीच में बोल उठे, मुंह संभाल कर बात कीजिए, वो कुत्ते का बच्चा है। इस हमला मोतरज़ा के बाद हम भी कुछ कहने वाले थे कि मिर्ज़ा ने, जो उस वक्त हमसे लुड्डो खेल रहे थे, हमारे कोहनी मारकर अपने छज्जेदार भौों की जुम्बिश से ख्वाजा शमसुद्दीन की बाईं टांग की तरफ इशारा किया, जो घुटने तक पाइंचे से बेनियाज थी। हमने कनखियों से देखा तो ज़ख्म वाकई इतना लंबा था कि ज़िप लगाकर बआसानी बंद किया जा सकता था। निदामत और इंसानी हमदर्दी के जज्बात से मगलूब होकर हमने पूछा, क्या कुत्ते ने काटा है? जी नहीं, मैंने खुद ही काटा है। अरे साहब, घोड़े भी कुछ कम जालिम नहीं होते। मिर्ज़ा फिर बोल उठे। मिर्ज़ा का ये परिश्मातित वार ऐसा अचानक और कारी था कि वहीं ढेर हो गए। एक दफ़ा अपने जिस्मानी ज़ख्म भूल गए और अंदरूनी चोटों को सहलाते और घोड़ों की माँ बहनों को अरमान भरी गालियाँ देते फेड आउट हो गए। किस्सा दरअसल ये था कि उनके बुज़ुर्ग खैबर पार से घोड़े बेचने हिंदुस्तान आए थे और माला माल होकर यहीं पड़ रहे। आगे चलकर उन बुज़ुर्गों की औलाद को इन्हीं घोड़ों की नाखलफ औलाद ने तबाह कर डाला। वो इस तरह कि इस खानवादे के आखिरी चश्म चिराग ख्वाजा शमसुद्दीन की ब्लैक की कमाई की एक एक पाई रेस में उन्हीं घोड़ों की भेंट चढ़ती और उनके अपने अहलो अयाल इनकम टैक्स वालों की तरह मुंह देखते रह जाते।
इस नौ की खुश तबई से कता नज़र सीज़र इब्तदाए सन बदतमीज़ी से परले दर्जे का काहिल वाक़ हुआ था और दौड़ दौड़ कर काम करने की बजाय दिन के बेशतर हिस्से में दरवाजे पर मेहराब की तरह छाई बोगनवेलिया के साय में लोटें लगाता रहता। दर्जी की सुई यूँ तो हर तरह के कपड़े में से निकलती है, मगर ईमान की बात है कि हमने सीज़र को कभी किसी गलत आदमी को काटते नहीं देखा। और ये कहना तो सरासर गलत बयानी और तोहमत तराजी होगी कि वो बिल्कुल जंगली या बेकहा था। सधा सधाया ज़रूर था, मगर सिर्फ़ पचास फ़ीसद। इस इजमाल पुरमलाल की तफसील ये है कि अगर बच्चे हुक्म देते कि जाओ उस राहगीर के पीछे लग जाओ तो ये मेरा शेर अपनी कमीन गाह से निकलकर तामीलन झपट पड़ता और उसकी टाई पकड़कर लटक जाता। लेकिन जब दूसरा हुक्म मिलता कि छोड़ दो तो मजाल है कि छोड़ दे। मिर्ज़ा को मुबदा फैयाज़ ने हद दर्जे मोहतात और वहमी तबीयत वदियत की है। हमें यकीन है कि अगर उन्हें आब हयात भी पीना पड़े तो बग़ैर उबाले नहीं पिएँगे। इसी वज़ह एहतियात के बायस सीज़र के आने के बाद उन्होंने हमारे यहाँ आना जाना इतना कम कर दिया कि कभी भूले भटके आ निकलते तो हम उनकी ऐसी खातर मदारात करते, ऐसी गर्म जोशी से मिलते कि उन्हें ख़दशा होने लगा कि हम कर्ज़ न मांग बैठें। एक दिन हमारे ईमा पर professor अब्दुल कुद्दूस मिर्ज़ा को तरह तरह से समझाने लगे कि कुत्ता बड़ा बेनज़ीर जानवर है। कुत्ते के सिवा कोई जानदार पेट भरने के बाद अपने पालने वाले का शुक्र अदा नहीं करता। गौर करो, दुमदार जानवरों में कुत्ता ही तन्हा ऐसा जानवर है जो अपनी दुम को बतौर आला इजहार खुलूस व खुशनुदी इस्तेमाल करता है, वरना बाकी मांदा गंवार जानवर तो अपनी पूंछ से सिर्फ़ मक्खियाँ उड़ाते हैं। दुम्बा ये भी नहीं कर सकता, उसकी दुम सिर्फ़ खाने के काम आती है। अलबत्ता बैल की दुम से एक्सेलरेटर का काम लिया जाता है, मगर तुम्हें बैलगाड़ी थोड़ी दौड़ानी है। मिर्ज़ा के जानों पर हाथ मारकर, हाय, एक फ्रांसीसी अदीबा क्या खूब कह गई है कि मैं आदमियों को जितने करीब से देखती हूँ, उतने ही कुत्ते अच्छे लगते हैं। लहजा बदल कर, कुत्तों से डरना बड़ी नादानी और बुजदिली है, खुसूसन वलायती कुत्तों से।
फिर मिर्ज़ा का डर निकालने के लिए उन्हीं के खिचड़ी सर की कस्में खा खा कर यकीन दिलाया कि अंग्रेज़ों के कुत्तों के दांत मसनूई होते हैं, खाने के और और काट खाने के और। कस्मों से भी बात बनती नज़र न आई तो हमारी तरफ इशारा करके अपना ज़ाती तजर्बा बयान किया कि इनकी देखा देखी मैंने भी तीन हफ्ते से एक दुम कटा कॉकर स्पैनियल पिल्ला पाल रखा है। कॉकर स्पैनियल की मशहूर पहचान मालूम है? उसके कान उसकी टांगों से लंबे होते हैं और टांगें इतनी छोटी कि ज़मीन तक नहीं पहुंच पाती। दो हफ्ते तक तो बच्चे दिन दिन भर उसे गोद में लिए भौंकना सिखाते रहे, मगर अब उनको उससे ज़रा दूर ही रखता हूँ, क्योंकि जुम्मे को छोटे बच्चे ने खेलते खेलते अचानक उसे काट खाया अपने पहले दांत से। अभी तक पिल्ले के पेंसिलिन के इंजेक्शन लग रहे हैं। professor काजी अब्दुल कुद्दूस बे दूध की कॉफ़ी के घूंट ले लेकर ये सगबीती सुना रहे थे। बैठे बैठे सीजर को न जाने क्या हड़क उठी कि बोगनवेलिया के ओट से उनके कीमे भरे समोसे पर झपटा। कॉफ़ी मुंह की मुंह में रह गई। बदहवासी में प्याली मिर्ज़ा के सर पर गिरी, जिससे मौखिर ज़िक्र कई जगह से चटक गया और professor मज़कूर गरम कॉफ़ी का गरारा करते हुए अपने कद से ऊंचा फाटक फलांग गए। मिर्ज़ा ने पूछा, कुत्ते से डर गए? नहीं तो। वो फाटक के दूसरी तरफ से बड़े बरखुरदार लहजे में थर थर कांपते हुए बोले। मुमकिन है ये गुफ्तगू कुछ देर और जारी रहती, मगर मौज़ू गुफ्तगू ने एक ही जिस्त में professor काजी अब्दुल कुद्दूस को दबोच लिया और उनकी सुडौल रान में अपने नोकीले किल्ले पेवस्त कर दिए। वो मुंह फेर कर खड़े हो गए। चार पाँच दिन पहले भी ऐसी ही गुत्थम गुत्था हो चुकी थी कि कभी कुत्ता उनके ऊपर और कभी वो कुत्ते के नीचे। लिहाजा हमने फिर बोगनवेला की कांटेदार टहनी तोड़कर एक कुमची बनाई और इस बदतमीज़ को सड़ाक सड़ाक मारने को दौड़े, मगर professor मौसूफ जहां के तहां हाथ जोड़कर खड़े हो गए। कहने लगे, लिल्लाह ये ना करो, अभी तो मेरे पिछले नील भी नहीं मिटे। जैसा कि हमारे पढ़ने वालों ने भांप लिया होगा, कुत्ता पालना तो एक तरफ रहा, कुत्तों और professor काजी अब्दुल कुद्दूस के बाहमी ताल्लुकात काटने और कटवाने के कामयाब तजर्बात से कभी आगे नहीं बढ़े, वरना उनका इल्मुल हैवानात इस हद तक किताबी यानी नाकिस है कि हमारे बच्चे जिस दिन बाज़ार से तोते का पहला जोड़ा ख़रीद कर लाए तो उनसे दरियाफ्त किया, चचा जान, इनमें नर कौन सा है और मादा कौन सी?
फाजिल professor ने चार पाँच मिनट तक सवाल और जोड़े को उलट पुलट कर देखा। फिर बहुत मोहतात अंदाज में फरमाया कि बेटा, ये बहुत तोता चशम जानवर होता है, अभी दो तीन महीने और देख लो। दोनों में से जो पहले अंडे देना शुरू कर दे, वही मादा होगी। खैर, ये लाइल्मी तो इंसानी माजूरी समझकर फिर भी माफ़ की जा सकती है, क्योंकि तोता अपनी मादा को इंसान की बनस्बत ज़्यादा आसानी से पहचान लेता है। लेकिन एक दिन नासिहाना अंदाज में बड़े तजर्बे की बहुत बारीक बात ये बताई कि यकीन मानो, कुत्ता रखने से सेहत बेहतर हो जाती है। ये सुनना था कि मिर्ज़ा ने इतने ज़ोर का कहकहा लगाया कि ताल्लुकात में फ़ौरन बाल पड़ गया, जो कई दफ़ा कॉफ़ी पिलाने के बाद दूर हुआ। ताल्लुकात जब अद सरे नौ इस हद तक खुशगवार हो गए कि अबे तबे से गुफ्तगू होने लगी तो मिर्ज़ा को तपाने के लिए वो फिर सनाए सग में मशगूल हो गए। एक दिन मौज में जो आए तो बशारत दी कि तिब्बी नुक्ता निगाह से कुत्ता बहुत मुफीद और मुकव्वी जानवर है। ये सुनकर मिर्ज़ा उन्हें मुसलमान नज़रों से देखने लगे तो वो अपने दोनों हाथ की उंगलियों पर अपने साथ के उन बीमारों के नाम गिनवाने लगे जिन्हें इस नस्ल ने तंदुरुस्ती की दौलत से माला माल कर दिया था। और दूर क्यों जाएँ? खुद उनको अपने बालिश्त भर के पिल्ले से बे इंतहा फ़ायदा पहुँच रहा था। मिर्ज़ा ने कहा, ज़रा खोल कर बात करो। बोले, अब तुमसे क्या पर्दा? कुत्ते को रोज़ाना गोश्त चाहिए और ये हम पर कुत्ता पालने के बाद ही मुनकशिफ हुआ कि पहले हमारे घर में रोज़ाना गोश्त नहीं पकता था और हम बड़ी लाइल्मी में ज़िंदगी बसर कर रहे थे। उनकी बनास्पति ज़िंदगी पर जो पर्दा गफलत चालीस साल से पड़ा हुआ था, उसके दफ़ातन उठने बल्कि चाक होने के बाद हम अपनी आँखों से देख रहे थे कि अब वो अपनी सेहत से इस कदर मुतमईन हो गए थे कि एक नंबर बड़ा जूता पहनना शुरू कर दिया था। हम तो इसको हुस्न इत्तफ़ाक़ ही कहेंगे कि मुद्दतों बाद professor मौसूफ़ की तंदुरुस्ती ऐसे बहाल हुई कि हमें रश्क आने लगा। इसलिए कि अब वो इस काबिल हो गए थे कि महीने में तीन चार दिन बग़ैर दवा के रह सकते थे। मिर्ज़ा कहते थे कि इसकी असल वजह यह है कि उन्हें अपने ख्याली पिल्ले को सुबह शाम दो तीन मील टहलाना पड़ता है। ऊँची ज़ात के कुत्तों की सेहत बख्श सोहबत से प्रोफेसरों की काया पलट होना तो गैर शायराना ख्याल आराई है। ताहम इसकी गवाही तो सारा मोहल्ला देगा कि हमारे बाज़ एहसान फरामोश हमसायों की गिरती हुई सेहत पर सीज़र की मौजूदगी, ख़ुसूसन उसके भौंकने का नहायत खुशगवार असर पड़ा।
जिसका एक अदना करिश्मा ये था कि गरीब खाने के सामने से गुजरते हुए लुत्थड़ से लुत्थड़ पड़ोसी की चाल में एक अजीब चौकन्नापन, एक अजीब चुस्ती और लपक झपक पैदा हो जाती थी। सीजर मिनटों का फासला लम्हों में तय करवा देता था। औरों का क्या ज़िक्र, खुद Khwaja Shamsuddin importers and exporters जो कहने को सीजर से नाला थे, उसके फैज़ान सेहत से अपने को ना बचा सके। सेठ साहब मौसूफ़ कमोबेश पंद्रह साल से लो ब्लड प्रेशर के लाइलाज मरीज़ थे। इलाज मुआलजे टोने टोटकों पर लाखों रुपए सर्फ कर चुके थे, सब बेसूद। और अब ये नौबत आ गई थी कि लालची डॉक्टर भी उन्हें अपना मुस्तकिल मरीज़ बनाने के लिए तैयार ना था। मुबादा उनको रोज़ रोज़ मतब में बैठा देखकर दूसरे मरीज़ बिदक जाएँ कि इस डॉक्टर के हाथ में शिफा नहीं। लेकिन हमारे पड़ोस में आने के तीन महीने के अंदर अंदर ना सिर्फ ये कि उनका ब्लड प्रेशर बढ़ के नॉर्मल हो गया, बल्कि बफजले ही इससे भी पंद्रह बीस दर्जे ऊपर रहने लगा। इस वाक़े का ताल्लुक उस दौरे नावाक़िफ़ियत से है जब हम कुत्ता पालना खेल समझते थे। कैनल क्लब का बाकायदा मेंबर बनने के बाद हमें एहसास हुआ कि सीज़र बेचारा बिल्कुल बेकसूर था। गलती सरासर हमारी ही थी कि कुत्ते को मिसल अपनी औलाद के पाल रहे थे, यानी डांट डांट कर। बड़े बड़े जुगादरियों से कुत्ता पालने के अदब आदाब सीखे तो पता चला कि कुत्ते के साथ तो नरमी का बर्ताव लाजिम है, बल्कि उसके सामने बच्चों को बेदर्दी से पीटना नहीं चाहिए, वरना उसकी शख्सियत पिचक कर रह जाती है। और यहाँ ये कैफियत थी कि घर के हर फ़र्द ने उस पर भोंक भोंक कर अपना गला बैठा लिया था। लेकिन जैसे जैसे कुत्ता बड़ा हुआ, हमें भी समझ आती गई और डांट फिटकार का सिलसिला बंद हो गया। सीजर ही के दम खम से आठ नौ साल तक ऐसी बेफिक्री रही कि कभी ताला लगाने की ज़रूरत महसूस ना हुई। उसको हमारे मालो असबाब की हिफाजत का इस दर्जे ख्याल था कि शामत का मारा कोई कौवा या बिल्ली बावर्ची खाने के पास से भी गुजर जाएं तो नथने फुलाकर इस बुरी तरह खदेड़ता कि सारे चीनी के बर्तन टूट जाते।
घर की चौकीदारी और काम काज में इस तरह हाथ बटाने के अलावा वो एक समझदार कुत्ते के दीगर फ़राइज़ भी सरंजाम देता रहा, जिनसे साफ बुए वफा आती थी। यही नहीं कि वो नाश्ते पर हमारे लिए ताज़ा अखबार मुंह में दबा कर लाता, बल्कि जब महीने की पहली तारीख को अखबार वाला बिल लेकर आता तो उस पर भौंकता भी था। और एक मुंह में अखबार लाने पर ही मौकूफ़ नहीं, वो तो कहिए हमने खुद ही दो तीन दफ़ा सख्ती से मना कर दिया, वरना वो तो हमारे लिए तोस भी इसी तरह ला सकता था। खाने पर दोनों वक्त वो हमारी कोहनी से लगा बैठा रहता और हसब मामूल हम हर पांच लुकमों के बाद एक लुकमा उसे भी डाल देते। अगर वो उसे सूंघ कर छोड़ देता तो हम भी फौरन ताड़ जाते कि हो न हो खाना बासी है। गर्ज़ के बहुत ही ज़हीन और खिदमती था। वक्त गुज़रता दिखाई नहीं देता, मगर हर चेहरे पर एक दास्तान लिख जाता है। कल की ही बात है, जब सीज़र बच्चा सा आया था तो professor काजी अब्दुल कुद्दूस, जो सदा से यक रंगी के कायल हैं, इतवार के इतवार मोचने से अपने सर के सफ़ेद बाल उखाड़ा करते थे। बाल वो अब भी उखाड़ते थे, मगर सिर्फ काले। उन्हें खुद भी अपनी उम्र का एहसास हो चला था और गालिबन इसी रियायत के तहत अब सिर्फ बाल बच्चों वाली औरत पर उनकी तबीयत आती थी। नादान बच्चों की वो पहली खेप जिसने सीज़र के ज़रिए अंग्रेज़ी सीखी, अब माशाअल्लाह इतनी सयानी हो चुकी थी कि उर्दू अशार का सही मतलब समझकर शर्माने के काबिल हो गई। सीज़र भी रफ्ता रफ्ता ख़ानदान ही का एक मुअम्मर रुकन बन गया, इस लिहाज से कि अब कोई उसका नोटिस नहीं लेता था। हमारे देखते देखते वो बूढ़ा हो गया और साथ ही साथ उसके लिए दिल में रफ़ाकत और हम सफ़री का एक एहसास दर्दमंदी और हम नसीबी का एक रिश्ता पैदा हो चला कि हमने एक दूसरे को बूढ़ा होते देखा था, एक साथ वक्त से हार मान ली थी। आज उसकी एक एक बात याद आ रही है। जवान था तो राह चलतों का पंजे झाड़ कर ऐसा पीछा करता कि वो घिघिया कर करीब तरीन घर में घुस जाते और बेआबरू होकर निकाले जाते। वो ताक में रहता और निकलते ही उनके मुंह और गर्दन को हर दफ़ा बा अंदाज़ दीगर यूं भंभोड़ता, गोया जानवर नहीं किसी अंग्रेज़ी फिल्म का नदीदा हीरो है।
ये मिर्ज़ा के अल्फाज हैं। कहते हैं कि अंग्रेज़ी फ़िल्मों में लोग यूँ प्यार करते हैं जैसे तुख्मी आम चूस रहे हैं। अभी तीन साल पहले तक उसे देखकर पड़ोसियों का चुल्लुओं खून सूखता था, मगर अब इतना ज़ईफ़ हो गया था कि दिन भर बोगनवेला के नीचे किसी मुर्शद काहिल की तरह मुराक़बे में पड़ा रहता। बहुत हुआ तो वहीं से लेटे लेटे दुम हिलाकर शफ़क़त का इजहार कर दिया। अलबत्ता छोटे छोटे बच्चों को ख्वाह घर के हों या पास पड़ोस के, उसने कभी मायूस नहीं किया और ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई बच्चा उसे आवाज़ देकर गेंद फेंके और वो गूदा भरी नली छोड़ छाड़ गेंद अपने मुंह में रख कर वापस ना लाए। इस मामले में उसे बच्चों की तालीफ़ क़ुलूब इस दर्जे अज़ीज़ थी कि कई मर्तबा फ़ुटबॉल तक मुंह में रख कर लाने की कोशिश की। आज़ा और जवारे रफ्ता रफ्ता जवाब दे रहे थे। सारी तन फन गायब, गरफिश ख़त्म। मिर्ज़ा के अल्फाज में उसका बुढ़ापा शबाब पर था। किसी किसी दिन सह पहर तक बोगनविलिया की छाँव में वही सनसनी खेज़ उर्दू अखबार ओढ़े सोता रहता, जिसमें नौकर सुबह कीमा बंधवा कर लाया था। चांदनी और मादाओं की मस्त महक से अब उसके खून में जवार भाटा नहीं आता था। कहाँ तो ये हाल था कि गर्मी पर आता तो सरे शाम ही से जंजीर तुड़ा कर कदे आदम दीवार फांद जाता और फजर की आज़ान के वक्त शाद काम लौटता। या अब इस जमा दीदा बुज़ुर्ग का ये हाल हो गया था कि गरमाई हुई मादा और हड्डी बयक वक्त नज़र आ जाएं तो हड्डी पर ही झपटता था और जब इस हड्डी को पपोलते पपोलते उसके बूढ़े जबड़े दुखने लगते तो उसे सुर्ख बोगनवेलिया के नीचे दफन करके वज़ू के लोटे में मुंह डालकर पानी पीने चला जाता। यकीन नहीं आता था कि ये वही सीज़र है जिसके जबड़े की मोहर मोहल्ले के हर तीसरे आदमी की पिंडली पर आज तक गवाही दे रही है कि अब जिस जगह के दाग हैं यहाँ आगे दर्द था। वही दुम जो एक ज़माने में बकौल शख्स सवालिया निशान की तरह खड़ी रहती थी, अब मुफलिस की मूंछ की मानिंद लटकने लगी। इसके हम उम्र एक एक करके वो गलियां सूनी कर गए जहां से रातों को अनदेखे भेद भरे जिस्मों की खुशबुओं के बुलावे आते थे। वो तन्हा रह गया, बिल्कुल तन्हा और दिल गिरफ्ता।
नई पौध के मुँह ज़ोर कुत्तों के साथ उठना बैठना तो दरकिनार, वो उनके नौ दौलते मालकों पर भौंकना भी अपने रुतबे के मुनाफी समझता था। लेकिन जिस दिन से माता हरी की जवान पठोर बेटी क्लोपेट्रा भरी दोपहरी में एक हलवाई के बेनाम कुत्ते के साथ भागी, वो हफ्तों अपने हम जिन्स की आवाज़ तक को तरसने लगा। जब तन्हाई से बहुत जी घबराने लगता तो रेडियो के पास आकर बैठ जाता और पक्के गाने सुनकर बहुत खुश होता। जिस्म के साथ नज़र भी इतनी मोटी हो गई थी कि कभी professor काजी अब्दुल कुद्दूस उजले कपड़े पहनकर आ जाते तो उन्हें अजनबी समझकर भौंकने लगता। अलबत्ता समात में फ़र्क नहीं आया था। साफ मालूम होता था कि वो अटकल से गेंद का पीछा करता है और इसके ठप्पा खाने से इसकी समत और महल वकू का अंदाज़ा कर लेता है। एक दिन बोगनवेला के नीचे अपना मखसूस आसन मारे, दाईं आंख जो बचपन से सुर्ख रहती थी आधी बंद किए, बाएं पंजे पर थोथनी रखे बैठा था कि एक नीले रिबन वाली बच्ची ने शू कहकर सड़क पर पिंग पोंग की गेंद फेंकी। वो आवाज़ की सीध पर लपका, मगर जैसे ही गेंद मुंह में पकड़कर तेज़ी से पलटा, एक कार के ब्रेक लगने की दिलखराश आवाज़ सुनाई दी। बच्चे चीखते हुए दौड़े। सड़क पर दूर तक टायरों के घिसटने से दो स्याह पट्टियां बन गईं। कार एक झटके से रुकी और अपने स्प्रिंगों पर दो तीन हचकोले खाकर गुर्राती हुई तेज़ी से पहले ही मोड़ पर मुड़ गई, मगर सीजर बीच रास्ते ही में रह गया। उसका पिछला धड़ कार का पूरा वज़न सहार चुका था। मुंह से खून जारी था और पास ही गेंद पड़ी थी जो अब सफ़ेद नहीं रही थी। सब ने मिलकर उसे उठाया और फाटक के पास बोगनवेला के नीचे लिटा दिया। लगता था शरियानों के मुंह खुल गए हैं और उसकी ज़िंदगी दिल की हर धड़कन के साथ रिस रही है। ज़रब बज़रब, कतरा बकतरा, दम बदम, हर एक उसे छू छू कर उंगलियों की पोरों से दिल की धड़कन सुन रहा था। वो धड़कन जो दूसरी धड़कन तक एक नया जन्म, एक नई जून बख्शती है। किस जी से कहूँ कि उसका आबोदाना उठ चुका था और वो रुखसत हो रहा था। उस हिम्मत, उस हौसले, उस सुकून के साथ जो सिर्फ जानवरों का मुक़द्दर है, बग़ैर कराहे, बग़ैर तड़पे, बग़ैर हरासा हुए।
बस बेनूर नज़रें जमाए देखे चला जा रहा था। बारी बारी सबने उसे चमकारा। सर पर हाथ रखते ही वो आंखें झुका लेता था और ये याद करके सब की आंखें भर आईं कि आज उसकी ज़िंदगी में ये पहला मौका था कि सर पर हाथ फिरवाते वक्त वो जवाबन अपनी रेशम सी मुलायम दुम नहीं हिला सकता था। आज उसके नथनों में एक अजनबी खून की बू घुसी जा रही थी। कोई आधा घंटा गुजरा होगा कि चार पांच कौवे ऊपर मंडलाने लगे और धीरे धीरे इतने नीचे उतर आए कि उनके मनहूस साए उस पर पड़ने लगे। कुछ देर बाद अहाते की दीवार पर आ बैठे और शोर मचाने लगे। सीजर ने एक नज़र उठाकर उन्हें देखा। एक लहजे के लिए उसके नथने फड़क उठे, फिर उसने अपनी आंखें झुका ली। हमसे ये ना देखा गया। हमने उसका खून आलूद मुंह खोलकर सोने की गोलियों की शीशी हलक में उंडेल दी और कॉलर उतार दिया। ज़रा देर बाद वो अपने प्यार करने वालों की धुंधलाती सूरतें देखता देखता हमेशा के लिए सो गया। मार्च के चढ़ते चांद की भीगी भीगी रोशनी में जब बच्चों ने मिलकर उसके महबूब बोगनवेला के नीचे ज़मीन की अमानत ज़मीन को सौंपने के लिए गहरा सा गड्ढा खोदा तो छोटी बड़ी बेशुमार हड्डियां निकलीं, जिन्हें वो गालिबन दफन करके भूल गया था। दूर दूर तक बोगनवेला की लंबी लंबी उंगलियों जैसी जड़ें अपना रास्ता टटोलते हुए ज़मीन के नीम गरम सीने में उतरती चली गई थीं और उसका रस चूस चूस कर शाखों के सिरों पर दहकते हुए फूलों तक पहुंचा रही थीं। मगर सूखी प्यासी जड़ों को आज सीजर के लहू ने उन फूलों से भी ज़्यादा सुर्ख कर दिया होगा जो बच्चों ने लहद का मुंह अपनी सलेटों और तख्तियों से बंद करके ऊपर बखेर दिए थे। आखिर में नीले रिबन वाली बच्ची ने अपनी सालगिरह की मोमबत्तियां सिरहाने रोशन कर दी। उनकी उदास रोशनी में बच्चों के मैले गालों पर आंसुओं की नमकीन उजली लकीरें साफ चमक रही थीं। कई महीने बीत गए। पतझड़ के बाद बोगनविला फिर से अंगारे की तरह दहक रही है, मगर बच्चे आज भी उस जगह किसी आदमी को पाँव नहीं रखने देते कि वहां हमारा एक साथी सो रहा है।